BBS 2nd year, BBS 4th year, चथा MBS 2nd semester अंतरगत, Master Budget आमीं chapter मा चाप्टर मा चांग, एकाउंटको, रएस चाप्टर मां आमी मास्टर बजेट सांग, संबन्धीत के एकजाम्पल हरु सलूशन गरी रहखा चांग। आचा पनी मामा यहां अरुसांग युटा एक्जामपल ली रोपस्तित बहे कोचो रा यू ट्रेडिंग कांशन कोच नन मैनुफाक्टरिंग कांशन को यू बन्दा अगिल्डो कुईशन आमी अगिल्डो क्लास मा गरे का थियू मैनुफाक्टरिंग शांग संबन्दित कुईशन रा यू कुईशन आर ट्रेडिंग कंपनी इस इन प्रोसिस अफिर्पेरिंग मास्टर बजेट गैदर था फौलिंग इंफरमेशन अवा इस अचेट आनन लाईशन आमलाइया न वन जा बनी इस इस अचेट आनन लाई यू इन फर्मेशन शंग इंआन आमलाई के बन सान ऑने the company sales are mostly on credit experience shows that 50% of credit sales are collected in the month of sales and remaining 50% are collected following two month of sales equally. अब आउद दुए मेना मैं 50-50% से collection हम चाजून रिमेनि sales तेशको. Bad debt and uncorrectable debt are negligible. Bad debt छाई ना अई ना अनी all purchases are paid on the following month of purchase सब्बे और को मेना मा तीरीं छा margin on sales is 50% gross profit दियो अब धेरेचाशो ता आमी gross profit दियो अने trading concern को question raise हाव हैरपने चीनीं छा तेशते operating and distribution expenses are 30% of the month sales June month को sales हो तेशको 30% घना चाई operating and distribution expenses हो अनी expenses are payable on the month of their being due expenses मनेको June महिना को खर्जाओ तेशते संबंधित महिना मानेके गरींछा तीरीं छा अनी the company has a policy of maintaining a sufficient inventory of merchandise to meet the following month sales and minimum cash balance of rupees 10,000 the company has been thinking of buying a computing machine in the month of January at a cost of rupees 80,000 the company has reached an agreement with a bank for a soft loan at 12% interest loan are received in the multiple of rupees 5,000 and payment are made in rupees 1,000 5,000 को multiple मा loan लिएंच, loan 12% interest को rate मा लिएंच, रतेशते पेमेंट मेड गर्दा 1,000 को multiple मा payment गरनू पर्षा amount of interest due are paid for the loan repayment with the repayment amount to our nearest of rupees 100 rate रतेशरी आमीचे इंट्रेस्ट पेमेंट गरने वेलामा 100 को नियर उने गरेर payment गर्णू पर्षा रतेशरी आमलाइचे यो information दियो रतेशरी आमलाइचे यो इन्फर्मेशन दियो रतेशरी आमलाइचे फर्स्ट मा भने गोशा जती पने ट्रेणिंग गूड्स रूँँछा, merchandise गूड्स रूँँछा त्यो सबै बाईरी मार्केट बाट बाईरी सप्लायर्स का बाट कीने रल्याउनू पर्णूँँछा तर तेशरी किन्दा कती कुछ समान कीने रल्याउने द बन्ने संग सम्मधित आमी इस्टिमेट गल छूँँछा जस्ट लाइम मर्चन्डाइज पर्चेज बजिर वनिये गोँगो तर यो सेल्स रेविन्यू मा डिपेड़नुँछा क्वेशन मा सेल्स रेविन्यू दिये गोलाया आमलाय नोबेंबर देखीको सेल्स देखोचा तर आमलाय जनवरी, फेब्रुवरी, मार्च जनवरी गो आमरो 1,60,000 छा फेब्रुवरी मा 2,00, मार्च मा चाच्छु 2,40,000 रयो बंदा पची अप्रिल को बनी इन्फर्मेशन देखोचा त्यो आमलाय चाही यो बने आमि behaviors गरला, या है 6,000,000 गरण जोडशाँ जस्तो, 160 रर 2,40 गरणा कथि 4,00,00,00 중에 5,00,00,00 margin on sales is 50% बनाय या, 50% आमी सेल्स को गर्शूं येसे को 50% कर दे राखदी गर्शूं जस्त जनवरी को सेल्स को 50% 80,000 या 1,00,000 या 1,00,000,000 अनी यो पनी आमी 50 गर्यों बने यो 3,00,000 हुन्ज आमी ये सरी ग्रश प्रफिट लाइ लेस गरे आये को रिचल्ट आमरो कस्ट अफ गूड शोल्ड हुन्छ कस्ट अफ गूड शोल्ड वाने को ग्रश प्रफिट बराबर ने वने वो किना की 50% मार्जीन वाने 50% ने कोस्ट हुन्छ वानलाग ट्वंटी थाउजेन अनी थ्री लाग यो आमी तिन टेल है ट्वोटल गर्यों बने थी लाग पूग्ण गर्षा रहा यह कस्ट अप गुड्स वोल्ड मा आमी एड़ गर्षां क्लोजिंग स्टोक आफ मॉर्षांडाइज अगी बने आमी मॉर्षांडाइज को इस्टि पॉलिशी बलेगा थीम इन्बैंक तिम्स्पा शॉपिशेंट Eddy inventory of moros and dice to meet the following month sales बनेचा औरको महिना को sales need बराबर होंचा बन्छा येसको आमी 50% बन दाई सरी sufficient बन दाई सबने 100% नाई उने बो जो 10 वान लाग पूरे आउने बो तेस्ते ये मार्ज मा आमी मार्ज बाटा फेबुरुरी माले आउचा हूँ 1,20,000 अब जस्तो मार्ज को 50% sales को 50% से ये जा closing stock रुप मा फेबुरुरी माहूँशा बने अप्रिल को sales को 50% ला आमी closing stock आफ मार्ज मान शाँ तसर्था अप्रिल को sales बने रा 2,80,000 देगो छा 2,80,000 को 50% बने रा 1,40,000 हुँँचा त्यो 1,40,000 जुन अप्रिल को sales को 50% हो तेल्ला आमी मार्ज को closing stock बने रा यान आउचा हूँ 1,40,000 अब closing stock को concept न्यार समल सदेचा आमी budgeted period को last month मा जथी closing stock हुँँचा तेसला आमी total मा राख्षा हूँ 1,40,000 ने हुँचा त्यों एसला आमी total गरें बने यो total requirement आयो 1,80,000 तो लाख 20,000 तो लाख 60,000 अनी 4,40,000 अनी एसमा आमी लेस गर्न बर्षा ओपनिंग लाई opening stock of opening stock of merchandise अब opening stock of merchandise भन्डेवित देग हमले के बुज़नु गरे भने जनवरी को closing stock भने फेबरु वरी को closing stock गुरूप मा ओपनिंग इस्टा को रूप मा जनवरी को closing तसर्था आम लें यहांके गर्शाओत भन्दा यो वान लाख लाए फेबरुरी को opening stock को रूप मा देखाँ छों तेस्ते फेबरुरी को closing stock March को opening stock को रूप मा हुशा अगा जनवरी को opening stock भने को question मा दीनू कर सा जस्तों आमलाए last year को balance sheet देखो सा यह last year को balance sheet मा आमलाए inventory of merchandise बने रहा 80,000 गीवन सा तो 80,000 मा आमी एज बिगिनी inventory अफ जनवरी बने देखाँ सा यहां दीदा तो December को balance देखो गला अगा opening stock राखने बेलामा आमी संगा concept संदाई सा budgeted period को beginning को जदीशा तेसे लाई आमी opening stock भने रहा टोटल मा पने देखाँनू गर्छा अब आमी merchandise purchase budget बनाऊने बेलामा एसरी आमी sales बाट ग्रस profit घटाए रहा शीओ जीओ जीओस निकाले रहा तेसमा closing stock of merchandise लाई यहां गर्छाँ रहा opening stock लाई लेश कर्छाँ जदी आउँशा यह बने को plant plant merchandise merchandise भर्ची जाँसा अब्लां मर्सेंड़ीच जाँसा अब्लां मर्शनदाईच वस जाना जाते हैं वान लाग मुगा फस्त मा नए थेस दी टूवसंटी बागा है रहा थेस्टीओन भीडाऑ थेस्टीओन। वानलाग भीडाए तो थेस्टीओन धिच्वानाग पर्टी थिलाग सिक्स्टी थाउजिन ना आमी मर्जनडाइज पर्शेश टोटल नीजा चाल यह सरी आमी मर्जनडाइज पर्शेश बजीट बनायों एकन्ड रिक्वार्मेंट मा आमलाई ओपरेटिंग अक्स्पेंशेश बजीट पिरपियर करना वनेको छा और यो औप्रेटिंग एक्षफेस बजेट संग संभनेद इनफरमेशन भने कौँआ आमले माथी, औपरेटिंग एनदिच्टिबिशन गषतेश है और थर्टाइ पर्षेन सवां सेल्स मातरही देखौँचा अरू तिस्टो इनफ्रमेशन केच आई तेस्टे फेब्रुर्री को 2 लाग और मार्स को 2 लाग 40,000 आए ना और जो टोटल चे आमरो 6 लाग होंतियो जो आमरो खाली बेसिस भाएको होना ले वा अर्था सेल्स रेविन्यु मा बेस भाएरा आमी अपरेटिंग एक्स्पेंसेस बनाउन बरने होना ले यो माथी लेहेको येसला आमी येसरी क्लोज गरना सकीन छा अब अब अपरेटिंग अपरेटिंग एंड डिस्टिविशन एक्सपेंसेस बने रामलाए 30 परसेंट अफ सेल्स देगो छा अब यो खास गरी 30 परसेंट अफ सेल्स बने बची यो वहरियेबल उन्छा तरा फिक्स अपरेटिंग क्ये पनी नब आएक हो नाले आमी चंग एत्ती मातर इंफर्मेशन छा ते आमी 30 परसेंट गर दे रागते गर्शां 1,60,000 को 30 परसेंट 48,000 तेस्टाइ 2,00,000 को 30 परसेंट 60,000 2,40,000 को 60 परसेंट 30 परसेंट 72,000 अणी यो सब आमी जोडे बिन्या राग्षां और था थे 6,00 30 परसेंट गरी राग्षां 1,80,000 अशरी देखाना सकीन छा अब यो अपरेटिंग एक्सपेंशेस संगरी लेटिर अरु क्याई पनी नभाई पो नाले आम्रो यो टोटल रिजल्ट पनी स्यमी गई ने यो टोटल अपरेटिंग नो एक्सपेंशेस यो प्लांड और बजिटेट वाने गोसें आम्रो ये ने भो 48,000 जनौरी मा 60,000 थेबुरुरी मा 72,000 मार्स मा रवान लाके 80,000 तोटल मा गोरे रा हम्रो यो सेकंड रिकार्मेंट पनी कम्लीट गोओ third requirement मा हमलाए C number को requirement को solution मा आमलाए Cash Budget पिर्प worries गरना पने को सा रäre cash budget गरने त्री मांत कोह पिर्पीर गरना परसा ending March फ्र्स रिस त्री मांत इंदिंग मार्स है नह तीन मैना सम्मा को लागी जनवरी फेबरुरी मार्स को लागी अनि यो cash deposit पिर्पियर गरनी वेला मां हमी सब्बंधा सूरु मां opening balance of cash बाटाई स्टाट गर संग opening balance of cash यो opening balance of cash बनेको last month को balance sheet मां होला cash बने रहा 10,000 देखो छा ते 10,000 ना हमी यानि रहा जनवरी मां देखाऊँ छाँ अगा यो opening balance पाछी हामी यानि यानि एड गरनु बरने उन्छा cash sales and collection other receipt अरुके छाओ बने ते श्लाइब ने हमी के गरनु बरे देखाऊँ नु परेऊ अगा cash sales and collection मां पाइड़ेता आमी शाँगा sales को policy के छाए अरुन बर्षा अगा sales चाँ mostly on credit बने गोछा तासर्था यान सब्वे sales चाँ credit हो अनि तासर्था क्या sales चाई ना आमी शाँगा आमी credit sales लाइ collection करशू मैड़ेता सर्था यानि रह collection बने लेखें और collection को बने के छा बने 50% चाई 50% सेम मांथ बने गोछा यानि सेम मांथ मैं collection होंचर्य 50% credit sales are collected in the month of sales बने चाँ रिमेनिंग 50% चाँए collected following two month of sales equally बने चाँ दुई मैना मा बराइबर collection गरने बने आशा ताई बराइ 25,000-25,000 बायो यो चे आमरो next month मा next month मा collection उन्छा यो next following month मा collection उन्छा यो relation बने आमी भूजनु बर्छा तासर्था आमलाई sales देखोछा पहिदे जनवरी गोए रहों 1,60,000 त्यो 1,60,000 को 50% गरनु बर्यों same month मा राखनु बर्यों बर्यों यो 80,000 बो अनी त्यो 1,60,000 को 25% आमी औरको मैना मा आनु बर्यों जोन 40,000 उन्छा त्यस्ते 1,60,000 को अज्ज़ 25% करशा आमी यो next following बने जनवरी गो बने फेब्रुरी बना बर्यों मार्ज मा फेरी 40,000 जान छा त्यस्ते आमी फेब्रुरी को सेल्स लाइर नु पर्यों फेब्रुरी को सेल्स हाम्लाइक कदी देगो छा 2,00,000 अब 2,00,000 को 50% जा हम्लों फेब्रुरी मा 50% सेम मां कलेक्शन हुन्छा अब बांकी बजेको जुन 1,00,000 त्यो 1,00,000 को 50,50 बने को 50,000 जा हैं मार्ज मां कलेक्शन हुने बो बांकी 50,000 जा हैं याज एकाउंट रिशीएबल को रुप मां जाने बो एकाउंट रिशीएबल कोई रहा आमी देखाऊंँ छों अनी तेस्ते आमी यो बन्ता पची मार्ज को सेल्स लाइर नुकर्शा मार्ज को सेल्स बनेको 1,00,000 जा अब त्यो 1,00,000 लाही बिचार गरों मार्ज को सेल्स आम्रो 2,00,000 छा 2,00,000 को 50% बनेको 1,00,000 भो 1,00,000,50,000 चाही सेम मां गयो रहा तेस बची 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 को जुन फीगर्शा 1,00,000,000 तो चें आम्रो नेक्स्ट मां जानू परने यो आमलाई दियेगो छाईना तसर्था येस लाइपन यानी एकाउंट रिशियेबल भनेर देखाऊंँ छों अब यो आमरो जनवरी, फेबरोरी, मार्स को क्याल्कुलेशन गरेऊं अब आमी जनवरी बन्दा अगीलो मन्त मा जान्छों डिसेमबर मा जान्छों डिसेमबर मा अमलाई दियेगो सेल्स 1,60,000 छा 1,60,000 को 50% शेम मांथ बनेगो छा डिसेमबर में कलेक्शन हुनछा अनि 1,60,000 को 25% नेक्स्ट मंथ बनेगो छा वन्नुग अर्थ जन औरी में जान्छा 1,60,000 को 25% मेंने आप 40,000 गो अनि तेस्ते अरकु 25% फेरी नेक्स्ट फॉलविंग मंथ बने फेबुरी में जान्छा 40,000 अब आमी नोबेम्बर बाटा कोलेक्शन करने करेऊ अब नोबेम्बर मा आमलाई सेल्स देखो छा 1,20,000 नोबेम्बर को 1,20,000 को 50% नोबेम्बर में कलेक्शन हुन्छा अनि 1,20,000 को 25% से नेक्स्ट मंथ डिसेम्बर मा कलेक्शन हुन्छा बन्नुग अर्थ 1,20,000 को 25% में जान्या 30,000 हुन्छा तो 30,000 आमी यहां देखाऊंँ छोंगे यहां रिया आमी चाहिए cash correction लाई जाए देखायों अब cash receive संगा संबन दीत यहां information के income अरू शाओ बने देखाऊंँ बर्शा आई ना income अरू मा यहां आमी शाओ तेस्टो sales गरेगो, assets अरू sold गरेगो अनि शीयर अरू issue गरेगो केई बने दियेगो चाहिए ना केई बने इन्फर्मेशन चाहिए ना तो सर्था आमी श्लाइट टोटल करशंँ यह टोटल करशंँ यह टोटल करशंँ बने चाहिए क्यां उच तबनता cash total cash एभाई जे बनाऊँच यह आमी पची जोड़ूला तयो बनता पहले आमी के गरशंँ तबनता cash disbursement तीर जानशंँ अब cash disbursement मा हमी यह जती पनी यह cash sales and collection को गुरा cash disbursement को गुरा गरेगा शंँ भजिट पिरप्योर करेगो उनना दे यह प्लान नहीं हो अब आमी अगी merchandise purchase बजिट बनाएगा थिमें रफ उक्त पर्चेश को जी payment कोईली गरने बनने गुरा शा तसरत दे श्लाइचे आमी है payment for payment for merchandise purchase बने देखावनू पर्यो रईयो purchase को जी payment कोईली गरने बने गुचा एक पल्ड़ यह हो all purchase are paid in the following month of purchase बने शा यह बन्नुक अर्था चें next month मा कीओने रईचा payment गरीने रईचा तसरत आमी merchandise purchase बजिट बाट चें के गरू बर्यों देखावनू पर्यों जस्तो merchandise purchase बजिट रंगी बनाऊदा आमले जनावरी मा वान लाख फ्राप्त वागो थियो यह वान लाख जून पर्चेज था जनावरी को यह फेब्रुवरी मा पेमेंट गरीने उना ले यह आमी फेब्रुवरी मा वान लाख लेख शाओ अने तयस्ते सथे फेब्रुवरी मा वान लाक फ्राप्त लाख लॉझेट थियो तो मास मा Конintell वलला प्राप्त लेखना करी छाओ पेबल वानिए देगोला पति देगो सथ वंदा एक्टी थाउजिनु यह दी यो एकाउंट रिषेबला वानिया आमी मांधी सो करी सक्यों और थे स्था यू पेमेंट फर परसेज़ पाचित बाचित अथो अपरेइटिंग एक्सपेंस पनैंग आमी परिपयर गरेगा थियो operating expenses budget तो operating expenses लाइब नी देफान गुर्षा operating expenses को पनी पेमेंट रा operating expenses budget भाटा आमी जनवरी मा 48,000 February मा 60,000 रा मार्स मा 72,000 प्राप्त गरेगा थियों ये स्लाइच है पेबल लो अन्द month of their being due बनाचा तसर्था same month माने पेमेंट गरींचा 48,000 जनवरी मा February मा 60,000 पनी मार्स मा 72,000 त्यस्ते operating expenses भाची अरूपने कैई assets अरू purchase गरेगो और त्यस्ते अन्दे पने expenses अरू payment गरेगो जनवरी त्यसलाइच देखाऊनु करशा तर याँ अगी आम लाइच देखो थियों thinking to buy by computing machine भनने जो पनी आमी याँ देखाऊनु करशा payment for machine purchase machinery purchase गरेगो गतिवा त्यस्ते अन्दा 80,000 तर याँ इन्द मान्थ अफ जनवरी बने को छा जनवरी मा आमी 80,000 देखाऊनु करशा अरू month मा आम लाइच देखाऊनु करशा अब डिसपर्स्मेंट सांगा related पनी information अरू आमी शांगा यतिनी छा अरू information अरू देखाऊनु केई पनी छाईना आएना तोसर था मी यह स्लाइबनी total गरनु करशा बी मा आमी total cash total gas disbursement अब यह एर बीला आमी total गरशां कती आम सहीना तेस्ताई a-b गरेरा आमी surplus और deficit निकाल सां तिर्सताई borrowing गरनु करने छा बने borrowing पनी देखाऊनु परियो औने repayment गरनु करने अस्ता छा बने repayment बने interest payment गरनु करने छा बने interest paid बनी यह पनी आनी देखाऊनु करियो संगशां यह आमरो अभा आमनी balance बनाचे closing और minimum cash balance आउंशा जो आमरो last माँ चैं minimum और closing cash balance आउंशा पहले आमी अभाकिये गरनु परियो तबन्दा यह total cash available कती आउंशे S लाइपानी जोन्दू परियो disbursement लाइपानी जोन्दू परियो पहले आमी मादी जोनों 10,000 80,000 1,30,000 1,60,000 यह आमरो total चें 1,60,000 आउंशा तिस्ते आमरो पेमेन साइड मा जाओं पेमेन साइड मा आमरो 80,000 80,000 1,60,000 40,000 2,00,000 8,000 आउंशा अब माथी A-B गर्भ परियो आउंशा आमरो deficit देखी दाईशा नेगेटिब माँँद दाईशा अहीना कति आउंशा द मन्दा 48,000 minus माँँशा अने 48,000 आमरो deficit आउंशा अब deficit बहयो बनेचे आमी loan लिनुपर नेँचा लोन को लागी 12% loan available छा रो लोन लिनेवेल आमा 5000 को multiple मा लिनुपर आईँचा अब आमलेकी बिचार गरनुपरे बने 48,000 चे आमीशंगा नेगेटिब माँचा एती आमरो चे लोस्ट चा संक्संगे आमरो के छा बने मिनिममम मेंटेंड गरनुपरने cash balance बने 10,000 चा अब 10,000 क्यास मेंटेंड गरने मिनिममम cash balance मेंटेंड गरने रा यो 48,000 लाई रिगावर गरने हो बने आमलाई जम्मा जम्मी 58,000 को चे क्या हुआँचा तबंधा cash नीडेड उन्छा रा 58,000 cash नीडेड उन्छा बने आमी 5,000 को multiple मा कीत 55,000 प्राप्त गरना सकीन छा रत यस्ता ही जो गुरलाई मुआ या ले आसलाई recover ना गरे सम्मा आमरो balance चे क्या पोजिटिव मा हो दाई ना तसर्त आमी क्या गरनू परे बने यो 48,000 लाउस चा और जे आमी 10,000 चे क्या गरनू परे तबंधा minimum cash balance मेंटेन गरनू परे बने जम्मा जम्मी आमलाई 58,000 चे क्या नीडेड चा 58,000 चे क्या नीडेड च तर 5,000 को multiple मा लीन परने हो नाले किता 55,000 पाइन चा किता 60,000 पाइन चा तर 55,000 लीओ गने आम लाई 3,000 चे क्या पुख दाईना तसर्त आमी 60,000 चे क्या गर्शों लोन बारोइं गर्शों रा लोन बारोइं गरे को नाले अईलिया आमी एसको repayment गरी दाईना और इंट्रेस पने payment करना सकी दाईना तसर्त आई स्लाइज जोडेर आमरे चे अबख्ये गर्शों तामना minimum balance और closing cash balance निकाल्शों 60,000 बाटा यो लेस गरेर आमरो 2,000 आऊशा अब यो 2,000 बने को जनवरी को लागी चे चे closing balance हो जो आमरो जनवरी को जन closing balance सा एलना आमी एज ओपणिंग बैलेन्स आफ फेबरुआरी भनेर माधी आमी फेबरुआरी मा देखाउन पर सा फेरि आमी यो opening balance संग संग है यो फेबरुआरी को total गरनू पर सा एस्लाइट टोटाल गर आमी यह देखाउन पर सा जस्तो 1,00, बो 1,80,000, 90,000, 92,000, 1,92,000 आऊशा अनि तेस्ते आमी पेमेंट साइड मा पने क्यो गर्नु परशा दमन्दा टोटल गर्नु परशा यो टोटल गर्दा 1,60,000 आऊशा यो 1,60,000 ऐस पाट लेस गर्नु परियो रामरो अब चाहिं सर्प्लस रा डेफिशिट की आऊशा तो निकालनु परियो 92,000 बाटा 60,000 गटां धा 32,000 आऊशा तरह यो सर्प्लस मा आऊशा ये सरी सर्प्लस मा 32,000 आई सके बाची आमी मिनिमाम क्यास बैनेंस 10,000 मेंटेंड गर्नाई पर्शा जस्तो मैं ले फेर यहां लेखे रादे तब 10,000 मा आमी चे आमाटा लेस गर्शां तो रा आमी संग मिनिमाम क्यास बैनेंस मेंटेंड गरी सके पाची बांकी बचेगो बैनेंस बनाई आचें कदी होता बंदा 22,000 हो यो 22,000 ले आमी रिपेमेंड लोन रिपेमेंड पने गर्नु गर्शा आईना और इंट्रेस्ट पने गर्नु गर्शा तो सर्था आमी के गर्शां तो बंदा अब 22,000 ले पेमेंड गर्यों बने तो आमी इंट्रेस्ट पेमेंड गर्न पुख दाईना तो सर्था आमी 21,000 पेमेंड गर्यों बने इंट्रेस्ट पेमेंड गर्न पुख सके पुख दाईना बने क्यालकुलीशन ग तर आमी 60,000 loan लिएका थियों at the beginning of January, loan was repaid at the end of February, so here is two month, जस्तो यो January को बनी February को बनी गरें, आमी two month को जहिए के गरनु पर सा, interest payment गरनु पर सा, तो सर्था आमी यानी रखे गरें बन्दा ये two month को बनी calculation गरें, रहे सरी two month को calculation गर्दा जम्मा आमरो कती हों चाथा बन्दा 420 हो ये 420 चे आमरो interest हो, तर इंट्रेस्ट के करने बन्दाईशा बन्दा नियरेस्ट आफ रुपीज 100 बन्दाईशा, 100 को नियर मा तीर्णु पर सा बन्दाईशा, तो सर्था आमी के कर सो बने 420 payment ना गरेरा 500 payment गरनु गरेंशा, या आमी तो सर्था 21,000 चे आमी लोन पेमेंट गरेंशा, तर इंट्रेस्ट बनेरा अब आमी चे 500 payment गरेंशा, अब जती बत शत्यों आमरो minimum cash balance होनु पर शा, और थात minimum cash balance maintain होनु पर शा, और बाकी बचे को जुन बैलेंशा, तो closing cash balance होनु छा, तर अब 1000 को multiple मा आमी रिपेमेंट गरना पाऊने हो बने, या 11,000 चे balance बस नो हो दाइना, अब यो 32,000 आमरो जुन surplus सा, तेस बाटा आमरो यो रिपेमेंट 21,000 तर इंट्रेस 500 लाए लेस गर साँ, ये सरे लेस गरता आमरो 10,500 हाँ सा, यो 10,500 बनेको February को जुन बैलेंस सा, यो February को closing balance ला, आमी ये जो opening balance of March बनेरा फेडिया, आमी March मा देखाऊनु पर नि अब यो 10,500 हो गए सा, आमी total गर सा, यो total गर्शा हो, और तयो total गर्दा आमरो कती हाँ सा तक मन्दा, 120, 170, 270, 210, 220, 220, 500, 22,500 हाँ सा आमरो यो, अः फेर ही आमरो payment side मा पने, disbursement side मा, फेर ही आमी disbursement side मा पने total गर सा, अर यो पेमेन साइट को टोटल 1,20,000 रा 72,000 लायमी टोटल गर्षां यो गर्दा 1,92,000 आउछा रा यो 1,90,000 बी टोटल क्याश दिश्पार्श्मेंट को बहलू रा आबरो A बने 1,20,500 यो दुटा को डिफ्रेंचिस लायमी याँछे सार प्लस रा डेफीचित बाने रा क्याल्कुलेशन गर्ण करने हुँँँँचा जस्तो टेन 20,000 यहाँगो बायो 20,000 रा यो 8,000 28,500 28,500 आउछा तरह यो सार प्लस मा आउछा यो 28,500 जो नामरू प्राप्त वागो चा यो आमी संगा ये दी सार प्लस चा तरह अगी आमी के कर जिए का धियूंगा यादे 60,000 लोन लियेगा धियूंगगति एक तुए 60,000 लोन मत्ये आमी जम्मा 21,000 मात्रे पेमेंट गरेगा शूंग 60,000 आमने टोटाल लोन लिएगो हो र एस मद्दे आमी 21,000 चाइं पेमेंट गरिऊं अब आमी संग चाइं कती सत बन्दा 39,000 लोन चा आउट अफ दीज यो 39,000 मद्दे आमी संग अब एबाइलेबल बने 28,500 मातर ही चापने यो 28,500 मद्दे 28,500 मद्दे आमी 10,000 चाइं मिनिमाम क्यास ब्यानेश मेंडेन गर्नु पर्छा रतेशो गरता 18,500 मातर ही आमी संग लोन रा इंट्रेस्ट पेमेंट गर्ना को लाए ये बाइलेबल बने चा तसर्त आमी कियो कुरा ख्याल गर्नु परिए यो 1000 को मल्टिपल माँ पेमेंट गर्नु पर्नी हो 18,000 को मातर ही आमी चाइं तीन महिना को इंट्रेस्ट पुक सकी पुक दाइन तोपने बीचार गर्नु पर्छा रतेशरी 18,000 को मातर ही तीन महिना को इंट्रेस्ट पुक सा बने मातर ही आमी अब यो 500 ले इंट्रेस्ट पुक्ष बने मात्रे आमी के गरना सक्षम्थ बन्दा यह 18,000 ने लोन पेमेंट करना सक्षिंचा यह 3% करदा हमँचा अठा रहती है 14,540 यहमँचा तसरता हाम्रो यहाँ चाहिए यह 18,000 टोटल चाहिए आमी पेमेंट करना सक्षिंचा और तसरता हाम्रो यहाँ अब 1,000 को मल्टीपल बने 17,000 रहाए हो 17,000 चाहिए आमी लोन दिर शाँ अवा 17,000 को चेह आमी के गर्शोंक भानदा 3 months को चेह इंट्रेस्ट पेमेंट करना सक्षिंचा 17,000 को 3 months गर्शोंक कर शोंक भास्योंक भास्योंक बने 222 टीए होंक 510 को चीह अब 502 टेइन अला बने जस्तो 510 आयो बने था आमी 500 तीरे उन्छ 10 रुपीच चे पेमेंड गरनु पर दाइना इना बन्था 500 को नजीक मा शा 600 को नजीक मा कसरी बहयो बने स्वोचनु अला तरकी चा बने बेंग गरुले यस्तो 510 आयो बने उनी अरलाई चें 100 को मल्डिपल मा तीरुन पर अर तियो चें आमी जुन एक्स्टा तीरे का शां जुन 90 रुपीच एक्स्टा गवाखो शां एडवांस मा गवाखो शां तियो चें आमी पशी एरेंज गर्शां पशी एडवांस बने रह देखाऊं शां अर अब आमी चें यो 600 इंट्रेस पेमेंड गरे पच्छी आमरो बैलेंस कती उन्चे एसलाई लेस गर्शां यो आमरो 17,600 भायो यो चें 28,900 भायो एसो गर्था 10,900 आमरो क्लोजिंग और मिनीमम क्यास बैलेंस आउंचा तेस्ताई डी नम्मर को रिक्वार्मेंट मा आम लाई बजेटिट इंकम स्टेटमेंट सो देखो छा और बजेटिट स्टेटमेंट प्रिक्वार गर्ने ब्यला मा आमी तीन महीना को टोटल निकालनु परने हुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ टोटल आमरो 6 लाग छा है ना अनि यो non-manufacturing concern को कोईशन बहाएको उनाले कोईशन मा आपके gross profit दीएको छा तसर्था आमी यहां बाट लेस गरेड़ा यो cost of cost of good sold लाई लेस गर्शाँ जस्तो gross profit margin बने आम लाई 50% देखो छा बने remaining 50% चाहें क्योंचा cost of good sold उन्चा तसर्था एसको 50% बने को 3 लाग यो 3 लाग माती बटामी लेस गर्शाँ और प्राप्त बाएगो जुन यो 3 लाग सा यो नहीं gross profit उन्चा यो प्राप्त बाएगो gross profit मा प्राप्त बाएगो gross profit बाट आमी other operating expenses हो लाई लेस गर्शाँ आ लेस अपरेटिंग and distribution expenses बनेरा जो नामी budget बनाएगा थियों रत्यो operating expenses से आमरो 3 महिना को टोटल करदा 1,80,000 थियो टो 1,80,000 लाई देखां से आमी या रह ग्राप्त बाट बाट आप्रेटिंग expenses बाएगो लेस गर्शाँ के पाची जुन रिजल्ट आउँछ यो बने को आमरो income before interest and tax आमसा income before interest and tax यो आमी घटाँ यो total दाबागो net income बने को 1,20,000 आयो यो 1,20,000 बाट आमी लेस गर्शाँ interest को फिगर लाई जुन आमी cash budget बनो धाकेरी देखाएगा शाँ तो cash budget मां आमरो interest कती छा बन्दा पहिलो आमरो 21,000 थियो तो 21,000 को बनी interest थियो तेस ते आमरो पची 17,000 आमी loan payment गरेगा थियो ते आमी 600,000 interest payment गरेगा थियो तर, income statement बनाओने बेलामा exact interest को फिगर कती हो तेसलाई निकालेरा मातरे गटाउन पाएने उनाले आमी यानीर interest expenses बनेर exact जती आयेगो ते interest अरुलाई जोडश हो अईना एसरे calculation गरने देलामा पहिड़ो आमरो 420 आयेगो थियो 21,000 आमी लोन चे रिपेमेंट गरेगा थियो तेसको 2 month को interest calculation गरेगा थियो तो calculation करता आमरो 420 आयेगो थियो nearest hundred को multiple अर्थाक nearest hundred मा चे interest payment गरने बहने को उनाले आमी 500 interest payment गरेगा थियो तेसते आमरो पछिलो 17,000 लोन चे आमी रिपेमेंट गरेगा थियो रत्यो 17,000 लोन रिपेमेंट गरने बेलामा 510 510 रुगाजी interest गरेगो थियो यो पनी near about 100 भनेगो उनाले आमी के गरेगा थियो 510 नातिरी र शाशाई तिरी गरेगा थियो तेसर आमरो एक्चुल भनेगो 510 नायो येशरी आमी interest लाई जोडननू परछा रशांग संगए अचे आमी loan पेमेंट गरनू परने छा रथियो इंट्रेस्ट भने आमी calculation गरेड़ा working note मा निकाल दीनू परने उन्छा जस्तो मैले working note यानी र देखाएं जस्तो आमी loan टेकन गरेऊं 60,000 यो 60,000 मते 21,000 आमी second month मा पेमेंट गरेऊं जस्तो आ 17,000 आमी और को मैना मा पेमेंट गरेऊं अब आमरो remaining loan से कती छा त्यो निकालनू परछा पहले स्लाइग अटायरा कती आऊंचा यो calculation गरेरा आमरो 22,000 आउद रहेचा यो 22,000 जुन आमरो remaining loan छा on paid loan छा तेशको बनी आमी इंट्रेस्ट नहीं पेमेंट गरनू पर्नेयों छा यसलाइग आउटिस्टानिंग इंट्रेस्ट को रूप मा देखाऊंनू पर्नेयों छा रहे यो आमी तीन महीना को नहीं क्यालकुलेशन गरदीनू पर्नेयों छा तासरता आमी यानीरा दी 12 पर्सेंट छा 12 पर्सेंट तरह 3 मांथ को नहीं क्यालकुलेशन गरनू पर्नेयों 22,000 को 40 पर्सेंट गरनू पर्यों जो 660 चेंग आमरो इंट्रेस्ट इंट्रेस्ट ड्यू छा तरख्यच अ बने यानीरा माती आमले 420 पर 510 जुन आमी पेमेंड गरेगा स्यों यो यజधी पेमेंड करनू बर्ने मां आमी यह जें 500 पर 600 पेमेंड करेगा स्यों तेसरी एक्स्टा पेमेंड गरेगो नाले यह आम्रो ड्यू एमाउंट बाट गर्टाए रहा आमी बैलेंस इट मा देखाऊनों सकीन छा अईली आमी यह के गर्शों बने 660 लाइ ड्यू इंट्रेस्ट बने रहा यह एड़ गरे रहा देखाऊनों बरने रहा 660 प्लस 420 प्लस 510 लाइ ड्यू गरे रहा आमी 1590 आम्रो इंट्रेस्ट अच्पेंस हो एसला यह माथी बाट लेश कर्शाऊं यह बने को इंकम बिफोर टैक्स आउंच जो आम्रो लेश कर्दा 1,18,410 आउंच अब अईली आम्लाइ यह कताई बने टैक्स को गुरान दिये को उनाले आमी यह फिगर लाइन आम्रो अईली गो नेट इंकम मान्च आउं रहा एसला आधार मां आमी बजेटेट बैलेन्स इट बनाव शों अब आम लाइ फिप्त नम्मर को ई नम्मर को रिक्वार्मेंट मां बजेटेट बैलेन्स इट पिरपियर करना मने गोशा रहा यह ब्राप्त गरें को इंफर्मेशन आम लाए देखाऊंच वा सब्बंदा सुरु माँ एसेड साइड बाट शूरु करूं या हम लाए यूटा मेशिंग पर्शेज करें को इनफर्मेशन दियेगो थियो computing machine as per season january बनेर देखो थे आम लाई जसको cost चाहिए 80,000 देखो आई ना तसर्त मेले यानी रा machinery बनेर लेखे रहा यो machinery को cost चाहिए 80,000 देखो छा depreciation अरुको कुरा गरेखो थे ना अनी machinery पशी अरुतेस्तो एसेट सर्व आम लाई केपनी शही ना इना तही बहरा मेले यान क्यास लेखें क्यास बनेको आमरो क्यास बजेट मा भहेको balance लाई देखाऊन करशा और क्यास बजेट बाटा आमी प्राप्त गरेको balance बनेको 10,900 थियो यह 10,900 थियो आमी अई लेग यास बनेको देखाऊन करशा अनी तेस्त है आमरो account receivable account receivable हरु बने आमरो cash budget को remark column मा दियो आई ना त्यो remark column बाटा बने आमी account receivable हगलाई लेऊन करशा या remark column मा आमलाई account receivable बने रहा यहँटा 1,020,000 था रा और को 50,000 था यह 1,020,000 रा 50,000 ला एड़ कर शों आमी यो दुटाला यहां देखाऊं शों यह बनेको 1,070,000 था जो आमी 1,070,000 ला यहां account receivable 1,070,000 यहां देखाऊं शों merchandise purchase budget मा inventory वाला रत्यू inventory लाई बने आमी यहां इर inventory merchandise inventory वा inventory मात्री बने बने लेखना सकीन शों merchandise inventory बने को total column मा बहाएको closing stock लाए यहां बने पर शों जो आम्परो 1,040,000 था जो 1,040,000 लाए देखाऊं शों अब आमी चंग यहां out standing interest अल्रेड़ी बहाएको उनाले यो due interest अल्रेड़ी बहाएको उनाले जो advance मा अब यो side मा जाओ, लावल्टी side मा जाओ, लावल्टी side मा जाओ, लावल्टी side मा अईले आमी चंग ओनर्स capital अल्रू केईपनी शोई ना अईना ता सर्ता ओनर्स capital अईले केईपनी न गरौँ, अब अब अगाउंट्स पेबल एकाउंट्स पेबल हम्रो cash budget मा थियो, cash budget मा हम्रो accounts पेबल भनेगो 1,40,000, त्यो 1,40,000 ला हमी या देखाउन गरेओ अनि तेस्ते यो साइड मा हमको loan payable cash हाऊ बने तेसला देखाउन पर सा जुन अगी पने हमी calculation गरेगा थियो, 22,000 तेसला हमी short term borrowing बने देखाउन दापने उन्सा short term borrowing बने को 22,000, यो कसरी आयता बन्ता है, 60,000 बाटा 21,000 दा 17,000 आमिल रोन payment कर्यों न थिरेको on paddle बने लाएज है, हमी या यह यह लेविल्टी गो रूप मा देखाउन दाइशाँ, तेस्ते हमी इंट्रेस्ट आउडिस टनिंग बनी छा आहिने जो आउडिस्ट आने इंट्रेस्ट बनेको खासकरी 660 हो, 660 मात्रे हो तर, जस्तो 420 payment गर्णु कर्ने ठाउमा आमि फाइब अंड्रेड तीरे गाशाँ ते बर यहांको चाहिए जुन 80 रूपीच चात्यो एडवांस मा आमे तीरी शकेगा छाँ, जुन पची आमरो यहां चाहिए 660 जुन पेमेंट गर्णु कर्ने छा, एस बाटा आड्जस्ट गर्ना पाइन छाँ अनि तेस्ते आमरो 510 पेमेंट गर्नु कर्ने मा आमले चाहिए 600 पेमेंट गरेगा छाँ, त्याँ एडवांस मा तीरीएको 90 लाइपने आमी 660 मद्दे बाटा आड्जस्ट गर्ना पाइने होनाले, जो 660 बाटा यो द्योडा फिगर ला आमी चाहिए लेस गर्नु कर्छा, और एशरी लेस गर्था 490 उन्छा, त्यसला हमी यहां देखायों, और संसंगे आमी इंकम स्टेट मेंट पिरपियर गरेगा यहां बाटा हमी केरे नेट प्रॉफिट मेंगा लेगा थियों, जो नेट प्रॉफिट लाइपने हमी यहां देखायों शकीन छा, यो जहीं कस्त बने, ओनर सीखुटी बने रा अलग गई देखाये पने उन्छा, नदर सीर क्यापिटल बने रा बैलेंस गर्दिवला, और रिटेन अर्निंग और नेट इंकम बने रा मेले यहां लेखती हैं, नेट इंकम बने रा जोन 1,18,410 आमी निकालेगा थियों, एसला हमी देखायो अलग। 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 लाग 70,000 प्लस लाग 40,000 यह सो गरता आमरो टोटल बने चाहिए 4,900 आउचा और यह 4,900 बाटा यह साइट को एमांट तरो गाटाउचा हूँ 1,400,000 गाटाई हूँ 22,000 गाटाई हूँ 490 बने गाटाई हूँ रह 11,8410 बने गाटाई हूँ यह सो गरता आमरो 1,200,000 फुक दाई हूँ रहा यह 1,200,000 बने को चाहिए बैलेंसिंग फिगर हूँ यह ओनर्स इकुटी लेखे पने उन्छा ओनर्स इकुटी भने को खास गरी चाहिने प्राफिट लाई बने जोडे रा देखाईने उन्छाले यहाना हामी अलग गई छी क्यापिटल भने रा लेखती हूँ क्यापिटल तरह यह बैलेंसिंग फिगर हूँ किना कि आमी शंग यह बंदा अरको उपाय चाहिना यह क्यापिटलेशन करने यह सरी आमी बैलेंसिट पने कंप्लीट गरना सके इन्छा यहाँ उरले मास्टर बजिर भन्ने वित्ति गये धिरे ठूलो गुरा केवन न समझेनुवला यह सरी हमी बिबिन बजिर अरु पिर्भियर गर शंग अने तो बजिर अरुको हेलप बाटा क्यास बजिर बनाँ छंग रा क्यास बजिर सम्मा को हेल्प बाटा जाएं बजिटेट इन्कम स्टेटमेंट रा बैलेंसिट पिर्भियर गर संग लई यहाँ अरु संग आजगो क्लास नमयले उड़ा मास्टर बजिर को कंप्लीट सलूशन गरें एसता किसिम का कोईशन हरु लिए रा फेरी पनी उप पस्ति दूने नहीं सु तब सम्मा का लगी यह अरुस नम्हाद बाटा बिला हुंसु पस्ता नमस्टे